Hindi Sahitya:SeemaSingh की कहानियों के चैनल में आज सुनिए हिंदी की युवा एवं प्रतिष्ठित लेखिका प्रत्यक्षा जी की लिखी हुई कहानी फूलपुर की फुलवरिया मिसराइन। तो शुरू करें कहानी फूलपुर की फुलवरिया मिसराइन। वे अड़स कर बैठ गई थीं, साड़ी जांघ और पिंडलियों के बीच दबाकर। पैर उनके खूब गोरे थे, चौड़े पंजे, उंगलियां छोटी छोटी, नाखून खूब धंसा कर काटे हुए। आलते का चौड़ा पाड़, पंजों पर अंगूठे से चप्पल के फीते की नकल करता हुआ चौड़ा लाल रंग, फिर बीच में तीन पत्ती वाला फूल, फिर दो सीधी धारी और अंत में तीन बुंदकियां बीचों बीच से। आलते के कार्य समापन की घोषणा करती हुई। उनके मजलिस में आने के पहले औरतें भन भन करती रहीं। इतना सोलह सिंगार आखिर किसके वास्ते, आदमी कब्बे छोड़ गए। हुम्म की गुनगुनाहट बैठी औरतों के मुंह से एक छोर से दूसरे सर्पीली रेखा बना विलीन हो गई। कोनो दूसर औरत रही त बड़ कटकरेजिन है मिसराइन, हंसी में कोनो कमी ना। तमाम आंखें विस्फारित हो फैल गईं। आंचल सर से खींच दांतों में दबा दबी घुटी हंसी की क्षीण लहर। आगे कोई रहस्योद्घाटन हो ऐसा संयोग बैठने के पहले उनका आगमन हो गया। फिर हवा का रुख तेजी से बदला। ए ननकू, ए छोड़ा, ला डोलची दे, अब जा उन्हें छाँव में। ननकू डोलची थमा छाँव में गोली खेलते खेलते लुढ़क गया। डोलची से आज क्रोशिया निकला, सफ़ेद महीन तागे से बुना लेस, पता नहीं कितना मीटर बुन चुकी। औरतों ने बंधे हुए गड्ढे को हाथ से तौल अंदाजा किया। अब की सराहना की गुनगुन फैल गई। जाड़े में रंग बिरंगे ऊन सलाई, गर्मियों में कढ़ाई, यू पिन, क्रूज सब चलता था। पता नहीं हर सर्दी कितने स्वेटर बुन डालती, जबकि पहनने वाला घर में कोई नज़र ना आता। कितने मीटर तो लेस बुन चुकी, दर्जनों के हिसाब से हर मौसम में तकिए का खोल, चादर पर कढ़ाई, मैटी पर क्रॉस स्टिच से मेजपोश, महीन वॉयल साड़ी पर साटन स्टिच और लेजी डेजी के छोटे छोटे नन्हे फूल, लहरदार बेल बूटे, बच्चों के झबलों पर हंसते मुस्काते बत्तख और चूज़े। जितनी तेज़ी से उंगलियां क्रूज पर चलती थीं उतनी तेज़ी से जबान भी। औरतें साड़ी छू छू देखती, चोली कट फूली बाहों के ब्लाउज़ पर आहें भरी जाती। कस्बे के पार शहर पर का दर्जी ऐसा ब्लाउज़ सिलता था, सादा ब्लाउज़ से बीस रुपया ज़्यादा। फुलवरिया मिसराइन गर्व से बोलती, पानदान निकाल सुपारी की छल्ली काटती, चूना कत्था और मसालेदार जर्दा, हर बीड़े पर परनिंदा होती। औरतें हंस हंस दोहरी होती, आंखें हैरत से फैलती। बात शुरू होती छोटी सी, फिर बनाव सिंगार होता, कुछ जोड़ा जाता, कुछ घटाया जाता, पेट की बात फूलती पचकती, कुछ खमीर उठता, कुछ खटास आती। गरज ये कि इन एकाध घंटों में पूरे संसार की चर्चा होती। फिर नए जोश से लैस औरतें अपने घरों की ओर मुखातिब होती। बच्चों के सरकारी स्कूल से लौट आने का वक्त होता। पति जो इस नामालूम से कस्बे में क्लर्की करते, दुकानदारी करते, पेशकारी और मुख्तारी करते, सांझ ढले घर तरकारी का झोला उठाए निष्प्राण घर लौटते और घर की दहलीज पर पांव रखते ही शहंशाह बन जाते। लौंडिया हुक्म की तामील करती। एक पांव खड़े पति परमेश्वर की दिन भर की मेहनत का समुचित सम्मान किया जाता। फुलवरिया के अलबत्ता कोई पति नहीं था। माने अब नहीं था ना, अब भी सही नहीं कहा था तो पति नाम का जीव इस विशाल संसार के किस कोने में बिला गया था ये फुलवरिया कोई पता नहीं था। रे ननकू चल रे। ननकू को डोलची पकड़ाती, खुद बटुआ संभालती फुलवरिया उठ खड़ी होती। सभा विसर्जित हो जाती। उनके फूलदार छापे की साड़ी के भीतर से लेस लगा सफ़ेद बुरोक पेटीकोट झलक जाता। बड़े गले के ब्लाउज के नीचे से ब्रेजियर की सफ़ेद पट्टी झांक जाती। और औरतों की तरह नहीं कि साड़ी ब्लाउज तो सुंदर पर अंदर का पेटीकोट नीचे काला या ब्लाउज के गले से झांकती ऐसी मटमैली ब्रेजियर की पट्टी कि देखते ही कह हो जाए। ननकू आगे आगे अपने पुराने जूते में बाबू साहब बना दौड़ जाता। नुक्कड़ की पान की दुकान के पास मोहल्ले के शोहदों की भीड़ जुटी रहती। यहाँ पंचर बनता है कि बोर्ड के नीचे चार खाने की लुंगी और कुर्ता पहने मुछंदर बैठा रहता। फुलवरिया को गुजरता देख बिना नागा, बदन पे सितारे लपेटे हुए ए जाने तमन्ना किधर जा रही हो, गाने लगता। फुलवरिया सर का आंचल और ठीक से खींच दांतों में दबा तेज चाल चलती। पर अगर कोई दुष्ट हवा उस वक्त उनका आंचल हटा देती तो उनके चेहरे पर एक मुस्कान जरूर सारा जमाना नहीं तो मुछंदर तो जरूर देख लेता। खैर, उस कस्बे में कोई दुष्ट हवा को बहे जमाना गुजर चुका था, सो मुछंदर ने गाने का मुखड़ा पूरा किया। फुलवरिया के ओझल होते होते तक एक अंतरा भी गा दिया। फिर आज का काम तमाम मुद्रा में पंक्चर बनाते लौंडों को डपटने का शुभ और मेहनती काम किया। फिर आराम की मुद्रा में बेंच पर लेट गया। तब तक बगल के ढाबे का छोकरा खीसे निपोड़ता हुआ लोहे की जाली में छह गिलास फंसाए रोज के वक्त की पाबंदी से कड़क स्पेशल मसालेदार चाय ला चुका होता। चाय का गिलास ख़त्म होते होते फुलवरिया घर पहुंच जाती। घर के बाहरी हिस्से में किराना की दुकान थी और उसके ठीक बगल में एस्बेस्टस की सीट से ढकी एक शेड जिसके बाहर आटा पिसाया जाता है का बोर्ड लटका था। इसी बोर्ड के नीचे तख्ती पर आटा, चना, दाल, उड़द दाल इत्यादि का पिसाई रेट लिखा था। दुकान पर बारी बारी से फुलवरिया और फुलवरिया के ससुर बैठते। पिसाई का काम अजमेरी देखता।
अजमेरी की कहानी भी विचित्र थी। हमीदन और मुख्तार की अच्छी आमदनी थी। गाय, मुर्गी, बत्तख, थोड़ा सा खेत भी, अल्लाह के फजल से फसल भी अच्छी होती। निकाह के बरस बीते पर हमीदन की कोख में सूत भर भी कुछ ना पड़ा। गाय बियाती बछड़ा होता, गाय का फेनुस दूध मोहल्ले में बढ़ता, मुर्गी और बत्तख कुड़ुक होती, फिर आंगन छोटे छोटे रुई के गोले सरीखे चूज़ों से भर जाता। मुट्ठी भर बिया भी गीली मिट्टी में फेंकती तो पौधा उग जाता, पर शरीर जो बंजर रहा सो फसल कोई फूटी ही नहीं। बहन बसी अजमेर। खत लिखा, आ जाओ दरगाह पर मत्था टेक लो, पीर मुराद पूरी करेंगे। महीने भर रही, लौटते वक्त रास्ते में ही तबीयत खराब, चक्कर पे चक्कर मार उल्टी पे उल्टी, घर पहुंची तो लस्त पस्त। नदीमन के मियाँ हकीम, पुड़िया मंगाई, फ़ायदा क्या हो और नुकसान, हींग के बघार पर हौल दिल। गोश्त भी पके तो हमेशा के सीधे मुख्तार तनतना जाएं। क्या बीवी, गोश्त भी पकाया घास फूस जैसा, तश्तरियों रकाबियों पर मक्खियाँ भिनभिनाएं। नदीमन के घर पुड़िया लेने गई तो पापड़ देख मुंह में पानी की धार बह निकली। हलक से घूंटते हुए पूछी बैठी, बाजी पापड़ तो बढ़िया दिखे हैं, तोरे कने ही तो लाइन रहे। फिर एक क्या दस खा गई। नदीमन ने छुटपन से घरों में बच्चे होते देखा था, पर यहाँ बारह बरस की सूखी ज़मीन थी। कुछ कहते जी डरता था, सो चुप लगा गई। महीने भर बाद हालत ये हो गई कि चूल्हे की मिट्टी देख जी बावरा हो उठे। गोटदार लेसदार ओढ़नी का कोना मिट्टी बांध बांध के तुड़मुड़ा जाए, काली जली हुई सौंधी मिट्टी। अब उसी दिन की बात लो। सौदा सुलुफ लेने दुकान गई तो पास के मोड़ पे एक बेंच लगा, बड़कू के महतारी का तीन चूल्हा जोड़ दुकान था। सुबह से देख खदबदाता रहता, भात दाल और आलू का भुजिया, मोटा कटा प्याज और हरा मिर्चा, कांसे के चमचमाते बड़े थाल में स्तूपाकार सजाया हुआ, ऊपर खूब कला कौशल से चार फांक कटे प्याज पर हरियाली का सीना ताने सुग्गे के चोंच जैसा लाल हरा चमकीला मिर्च। ये नज़ारा देखते ही कंठ भर आया, पेट से मरोड़ सी उठी, लहर सीने पे आके टिक गई। ताबीज मुट्ठी में कसे घर भागी आई। बासी रखा भात प्याज और हरी मिर्च के जोर पर जो स्वाद ले खाया कि छाती जुड़ा गई। चौकी पर लेटे लेटे छत की बल्ली निहारते हाथ अनजाने पेट सहलाते रहे। अचानक लगा एक अचक्के मुक्का, उई कहकर रह गई। फिर जी धक सा रह गया। पेट पर कोई लहर उठ रही थी, शक का कोई सवाल ना था। ताबीज आंखों से लगाया, अल्लाह रसूल को याद किया। फिर बड़े दिनों बाद मुख्तार मियाँ के पसंद की रसोई पकाई। रात लालटेन की धीमी रोशनी में दोनों जनी निवाले तोड़ते अल्लाह का शुक्र मनाते रहे।
हमेशा की पतली हमीदन फैलती जा रही थी। सिर्फ पेट नहीं, हाथ, पाँव, चेहरा सब। और जैसे जैसे हमीदन फैलती, घर की बाकी चीज़ें उसी अनुपात में सिकुड़ने लगीं। इस बार की फसल अच्छी न रही। मुर्गियां एक एक करके पटापट मरने लगीं। कोई ऐसी बीमारी फैली कि बस। बड़ी मुश्किल मशक्क़त से आधी दर्जन बचाई गईं। फिर भी बच्चे के आने की खुशी इन तमाम छोटे बुरे हादसों पर भारी थी। मुख्तार अपनी खाला को लेवा लाए हमीदन की देखभाल को। खाला बेवा थीं, बांझ थीं। आंखों में सुरमा लगाए मिस्सी दांतों और सुग्गा नाक के ठीक नीचे बड़े से मस्से वाली खाला किसी चील या बाज जैसी लगती। बुढ़ापे में एक ठौर मिला था, सो जुट गई हमीदन की देखभाल में। देखने में जितनी कड़क थी उतनी ही नरम दिल। कुछ महीनों बाद अजमेरी पैदा हुआ। नाम तो पैदा होने के पहले ही तय था, सो खाला ने बाहर आते ही मुख्तार को खबर दी कि अजमेरी पैदा हुआ है। हमेशा का सीधा मुख्तार खुश हुआ। इतना खुश हुआ कि पूछना ही भूल गया कि लड़का हुआ है कि लड़की। खैर, अजमेरी धीरे धीरे बड़ा होने लगा। जैसे जैसे वो बड़ा होता गया, ये बात दीगर होती गई कि उसकी शक्ल ना मुख्तार से मिलती और शायद हमीदन से भी नहीं। कहते हैं कि खुदा बंद ने हर इंसान की शक्ल ऐसी बनाई है कि उसके जैसा और कोई समूची दुनिया में भी ना हो। पर ठीक अजमेरी की शक्ल का कोई लड़का अजमेर की गलियों में सूरमा लगाए, लेस वाली टोपी पहने घूमता खेलता था और जैसे जैसे अजमेरी बड़ा होता जाता, उसकी शक्ल उस अजमेर वाले लड़के से और ज़्यादा मिलती जाती। और जैसे जैसे शक्ल मिलती जाती, वैसे वैसे वहाँ की सूखी रेत यहाँ पूरब के इस गाँव नुमा कस्बे में घुसपैठ मचाई जाती। इस गांव में जो कस्बा होने की राह में लदर फदर बढ़ चला था, जैसे कोई बच्चा किसी बुज़ुर्ग की तीन साइज़ बड़ी हवाई चप्पल पहनकर दौड़ पड़ता है गिरते पड़ते। गांव तो कस्बा हो ही जाता देर सबेर, पर इसी बीच मुख्तार मियाँ पर फालिज पड़ा और वो लग गए चारपाई से। खेत अब तक बंजर डूह में बदल गया था। गाय भैंस मरमरा गए थे। आधी दर्जन मुर्गियां थीं जिनके अंडों को अल्मोनियम के तार वाली डलिया में एहतियात से डाल अजमेरी घर घर बेच आता था। आंगन बकरियों की मिंगनी से, मुर्गियों के पंख से और मुख्तार मियाँ की कराहटों से भरा रहता। चेहरे पर फालिज का असर ऐसा हुआ था जैसे भूकंप से आधी ज़मीन ऊपर उठ गई हो। सारे अनुपात बिगड़ गए थे। आधे होंठ ऊपर की ओर, आधे ठीक उसी अनुपात में नीचे गिरे हुए। उन गिरे हुए होंठों से लगातार लार चुआते हुए मुख्तार अनझिप आंखों से अजमेरी को देखते और अपने देखे अनदेखे दोस्त दुश्मनों से उसके चेहरे का मिलान करते रहते।
लेटे लेटे अब यही अरमेना रह गया था। सेहत उनकी गिरती जाती थी। जाना उनको था, पर उनके पहले सांप काटे से हमीदन चली गई। पीछे पोखर के पास वाले पेड़ों के पास मिली थी। कह गई थी कि कुकुरमुत्ते लाएगी, तेज तीखा सालन बनाएगी। दुपट्टे से बंधा एक गुच्छा मुसा तुसा करियाया हुआ कुकुरमुत्ता खाला ने बाद में निकाला था। उसके कुछ दिन बाद मुख्तार भी चल बसे, बिना जाने कि अजमेरी खासम खास उनका ही बेटा था। अजमेर की गलियों वाला लड़का तो खुदा का करिश्मा था। अल्लाह ताला से भी कभी चूक हो जाती है, पर यह सब ना तो मुख्तार जानते थे, न हमीदन और न अजमेरी। उस खंडहर में बच गए खाला और अजमेरी। रहे सहे जानवर भी ख़त्म हुए और उसी तरह एक दिन नींद में खाला भी। तो उस घर में अनकही तो बात थी कि या तो फसल जड़ जोरू लहलाएंगे या फिर आदम जात का बच्चा। सो पूरा हुआ। पहले फसल लहलाई, गाय बकरी मुर्गी बत्तख फले फूले, साथ में मुख्तार और हमीदन भी। फिर अजमेरी आया और बाकी सब गए। ज़मीन की मिट्टी ने इस तेज़ी से ले लिया मकान को कि दीमक लगी ढू और चरमराती बल्लियों के सिवा और कुछ न बचा। लेकिन अजमेरी का भी क्या दोष, क्या गुनाह? उसने कहा था क्या मैं आऊँ इस संसार में? जिस रात खाला गई उसी रात अजमेरी भी गायब हो गया गांव से। हफ्ते भर बाद फूलपुर में रामावतार मिसिर के घर के बाहरी बरामदे पर सोता पाया गया। सुबह सुबह मिसराइन माने फुलवरिया ने उसे पहले पहल देखा। रामावतार मिसिर पहलवान आदमी थे, कुश्ती और मलाईदार दूध का शौक़ रखते थे। उनके बाप ने पंडिताई का पुश्तैनी काम करते करते दूरदर्शिता का उत्तम उदाहरण देते हुए एक दुकान भी खोल रखी थी, फूलपुर किराना स्टोर। दुकान बढ़िया चलती थी, पंडिताई पुरोहिती बम बम चलती थी। दोनों हाथों से घर का स्टोर बमा बम भरा रहता था। रामावतार इकलौते बेटे थे। अब हुए तो तीन और थे, पर सब इस दुनिया में सांस लेने और प्राण फूंकने के पहले ही स्वर्ग को प्राप्त हुए। फिर कई मनौतियों, मन्नतों और धार्मिक अनुष्ठानों के प्रसाद स्वरूप रामावतार अवतार लिए। उसके बाद तो जाम हुआ रास्ता खुल पड़ा। एक लड़की हुई सावित्री, फिर जुड़वा रज्जू और बिज्जू, और उसके बाद एक जुड़वा जोड़ी बिन्नू और मन्नू। पर बचे इसमें फिर दो ही, रामावतार और रज्जू। शायद धार्मिक अनुष्ठानों में कोई कमी रह गई हो, ऐसा मिसराइन पहली ने सोचा। खैर, जैसे रामावतार बड़े होते गए, मिसिर और मिसराइन की छाती जुड़ाती गई, और जैसे रज्जू बड़ी होती गई, ये पता चल गया कि चाहे रज्जू कितनी भी बड़ी क्यों ना हो जाए, वो रहेगी छः साल की रज्जू ही। रज्जू के दुख की पोटली छाती से चिपटाए मिसराइन पहले ही असमय चल बसी। घर गृहस्थी कौन संभाले, इसका दो ही उपाय था। एक तो कि मिसिर का दूसरा ब्याह कर लें और दूसरा ये कि रामावतार की खूंटी बांध दी जाए।
रामावतार का कुश्ती दंगल में भाग लेना, हनुमान भक्त से ओतप्रोत रहना, ब्रह्मचर्य पर ज़रूरत से ज़्यादा जोर देना ही फैसला रामावतार के ब्याह के पक्ष में मिसिर के जबकि अपने पुनः गृहस्थ सुख की तीव्र इच्छा के बावजूद करवा गया। बिचौलिए ने जब फुलवरिया की जन्मपत्री लाई तो मिसिर को कन्या के नाम में और अपने किराना स्टोर के नाम में जो विचित्र साम्य दिखा, उसे कोई दैवी इशारा समझकर उन्होंने तुरंत हामी भर दी। बेटे को खूब समझाना पड़ेगा ऐसा जो उन्होंने सोचा था, ठीक उसके विपरीत बेटे ने सर झुका के थोड़ा शर्माते हुए तुरंत सिर्फ हामी ही नहीं भरी, बल्कि विवाह की तैयारी में, खासकर सुहाग रात की तैयारी में रोज रात बादाम पिस्ता फुलाकर खाने लगा। अपने दूसरे ब्याह की तीव्र इच्छा की शहादत को यूँ व्यर्थ में जाते देख मिसिर लटपटा गए। पर अब क्या होता, सो लगे ब्याह की तैयारी करने और महीने भर बाद घर की नाजुक हालत बिना घरनी के समझते हुए कन्या पक्ष ने ब्याह और गौना तुरंत तुरंत कर दिया। और खुसरूपुर की फुलवरिया रामावतार मिसिर की नई ब्याही बन फूलपुर आ गई। सुहागरात रामावतार मिसिर गोरी गोरी केले के थम जैसी पीली सुबुक फुलवरिया को देख होश खो बैठे। उनकी हालत ऐसी थी कि कोई भी औरत उनको खुश कर देती। वो इतनी तत्परता से पत्नी की चाहत रख रहे थे कि रूप गुण कुछ भी इस चाहत के आड़े नहीं आता। यहाँ तो कटीली आंखों का पानी उन्हें बेसुध कर रहा था। साड़ी के किनारे से निकला चौड़ा गोरा पंजा उनके अंदर ऐसा रोमांच पैदा कर रहा था जो कि एक सुडौल पाँव नहीं कर पाता। स्वस्थ सुडौल बाहों का आभास भर ही उन्हें मार रहा था। बस सामने ब्याही पत्नी सिमटी सिकुड़ी बैठी थी और रामावतार का कसरत कुश्ती वाला दूध दही खाया पिया शरीर था। उन्मत्त उन्माद था, बेचैनी थी, बेकरारी थी, जोश था, जुनून था, अनाड़ीपन था, टूट पड़े पत्नी पर। गोल गाल पन पन गोरी नारी पत्नी पर। फुलवरिया घूंघट में सपने भरे लजाई सकुचाई बैठी थी। खुसरूपुर के एकमात्र सिनेमा हॉल में ऐसे कई सुहाग रात के फिल्मी दृश्य माँ भाभी के साथ देख चुकी थी। भाभी की चुहल भरी हिदायतें, नई ब्याही सखियों की खुसफुस बातें, पति को टूटते देख हक्की बक्की रह गई कुछ क्षण। फिर दर्द का तेज आवेग हुआ, एक उबकाई सी आई और मुंह से चीख निकल गई। रामावतार का चौड़ा बलिष्ठ पंजा मुंह पर, होठों को चीख को दाब गया। रामावतार के मन की पूरी हुई, पर हथेलियों पर दांत के दो गहरे निशान बन गए। अपने अनाड़ीपन में, अपने दोस्तों के बेवकूफ़ बहकावे में रामावतार ने पत्नी के साथ का कोमल तार खो दिया। फिर जब भी रामावतार फुलवरिया के करीब आए, उसका शरीर काठ की तरह निष्प्राण हो जाए। रामावतार थे कोमल हृदय, ऐसी जोर जबरदस्ती उनके स्वभाव के विपरीत थी। धीरे धीरे सिमटने लगे। उन्हीं दिनों कोई स्वामी जी आए हुए थे। कहा जाता है कि उन्हीं स्वामी के डेरे पर रात दिन रामावतार पाए जाने लगे। स्वामी जी की सेवा मन प्राण से करने लगे।
सुनी सुनाई बात है कि स्वामी जी ने कहा उनसे, स्त्री संसर्ग से दूर रहो। रामावतार ने स्वामी जी के चरणों में सिर रख दिया। स्वामी जी की उंगलियां रामावतार के सर में, बालों में आशीर्वाद स्वरूप फिसलती रहीं। अगले दिन डेरा उठ गया था। फिर रामावतार को किसी ने फूलपुर में नहीं देखा। पति से त्यक्ता होकर फुलवरिया ने गृहस्थी संभाली। पंद्रह साल की छह साला रज्जू को संभाला, ससुर को संभाला और फूलपुर किराना स्टोर को संभाला। सिर्फ संभाला ही नहीं, बखूबी संभाला। उन्हीं दोनों भला भटका हुआ अजमेरी भी यहाँ आ टिका तो अजमेरी को भी संभाला। रज्जू को रोज़ तेल चपड़ करके खूब कस के दो चोटी सोंट सोंट के बांधी जाती। बालों के अंतिम सिरे पर लाल रंग का रिबन, रज्जू को लाल रंग बेहद पसंद था। चोटी सहित गूंथा जाता, फिर पूरी चोटी को मोड़ कर कानों के ऊपर बालों में फंसा गांठ बांध कर फूल की तरह फुग्गा बना दिया जाता। रज्जू आईना पकड़े पकड़े अपने चेहरे को निहारती, तरह तरह के मुंह बनाती, हंसती, खिलखिलाती, खुश हो जाती। उसे भौजाई पसंद आती थी। उसे भौजाई इसलिए भी पसंद आती थी कि गाहे बगाहे अपने श्रृंगार पेटी उसके हवाले कर देती थी और रज्जू घंटों चूड़ियों टिकली से खेलती रहती। गाढ़े गाढ़े रंगों के सलवार कुर्ते रज्जू के लिए खुद उन्होंने सिले थे। माहवारी के दिनों में रज्जू को खुद का होश नहीं होता। हर सावधानी के बावजूद जहाँ तहाँ रंगीन छापे लसेड़ती रहती। आजिज आकर फुलवरिया ने उन दिनों घर से निकलना रज्जू का बंद किया। बहलाने फुसलाने के लिए गुड़िया, छोटे छोटे बर्तन, गोटे, सलमा, सितारे, रंगीन कंचे ला कर दिए। गरज ये कि जितना मिसराइन पहली ने रज्जू का ध्यान नहीं रखा, उतना मिसराइन दूसरी माने फुलवरिया ने रखा। उधर मिसिर बेटे के जाने के बाद अचानक ही बुढ़ा गए। दो दिन के खिंचे दाढ़ी से चेहरा और बीमार पोला लगता। दांत भी यक बयक सामने के टूटे गए थे। बोलते तो फिस से हवा छूट जाती। खाना पीना धीरे धीरे छूटता जाता था, कुछ बेटे के दुख में, कुछ टूटे दांत के दुख में। कांसे के बड़े से कटोरे में गुड़ पर रोटी दूध गिराते बहाते खा जाते। सुस्त हो दुकान पर बैठते। सुबह उनकी ड्यूटी बनती थी वहाँ बैठने की, तब स्टोर का धंधा मंदा चलता। तीन बजे से फुलवरिया बैठती, तब धंधा चकाचक चलता। इतना चकाचक कि पहले से भी ज़्यादा कमाई होती। पिसाई वाले शेड के पीछे काली कोठरी में अजमेर रहता। अब जवान हो चुका था। पिसाई कराता और एक निगाह दुकान पर बैठी मिसराइन पर रखता। सीना ठोक के कहता, ई घर की गार्जीवन तो हम ही हैं। माने अवतार के बिना भी जीवन खूब चल रहा था। फुलवरिया की जवानी अब भी उठान पर थी। मोहल्ले गली के लौंडे लपाड़े उन्हें देखकर आहें भरते, फब्तियाँ कसते। इन सबसे बेखबर फुलवरिया सज बज के तैयार होती, सखी सहेलियों से मिलती जुलती, खूब हंसती। रात बिरात कभी रामावतार की याद आती तो अपमान से चेहरा लहक जाता और उसकी हथेलियों में धंसा अपना दांत याद आता।
पर फिर भी ठस गर्मी में छर छितांग लेटे शरीर पर से आंचल दूर हटाते कोई कीड़ा नाभि के नीचे सुरसुराने लगता। लौंडे लपाड़ों की फब्तियाँ शरीर पर फिरने लगती। मुछंदर का गीत छाती के बीच धड़ाम धड़ाम थाप देने लगता। ऐसी गर्म रातों को फुलवरिया को नींद नहीं आती। नागिन अपना केचुल छोड़े तो कैसे? ऐसे ही गर्म सरद रातों का सफ़र तय करते करते एक दिन हादसा हो गया, जो होने के लिए ही धड़क रहा था। होना ही था, ये नियति हर कोई जैसे जान रहा था। और चूंकि ये होना ही था सो हुआ, और इस काम की भी निमित्त फुलवरिया ही थी। बस वैसे ही जैसे रामावतार के स्वामी जी के शरण में जाने की हुई। हुआ ये कि महीने की उस तारीख को जब रज्जू को घर से बाहर नहीं जाने दिया जाता था, इस महीने भी वही किया गया। पर इस बार रज्जू हर बार की तरह शांत रज्जू, आज्ञाकारी रज्जू, प्यारी भौजी की प्यारी ननद नहीं रही। किस बात से घुन्नी हुई कौन जाने। बाहर गई, अंदर गई, पड़ोसन हाथ पकड़ लाई, कपड़े गंदे, कुर्ता गंदा, सलवार गंदा, डांट डपट हुई, फिर शाम से गायब, और ऐसी गायब हुई कि दो दिन बीते मिली ही नहीं। बूढ़े मिसिर पागल मिसिर हो गए। फुलवरिया आंख लाल कर रोती रही। थक हार थाना पुलिस भी हुआ हुआ, थू थू हुआ, खुसफुस हुआ, अफसोस लाचारी हुई। भौजी कभी माँ हुई जो हुआ, मतलब सब हुआ पर वो नहीं हुआ जो होना चाहिए था। माँ ने नहीं मिलनी थी लड़की सो नहीं मिली। दो दिन और बीते, फिर लाश मिली। कहा कोई बुरा काम हुआ इसके साथ, कहा कपड़े भी नहीं थे, ये भी कहा किसी जानकार का काम। जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ। एक बार अजमेरी के घर में रेत फैली थी, अब की फूलपुर में रेत फैली। फूलपुर किराना स्टोर बैठ गया। ऐसा नहीं कि लोग नहीं आते थे, लोग अब भी आते थे, पर मिसिर पहले बूढ़े मिसिर हुए, फिर पागल मिसिर हुए। अंट शंट बकते, अटरम शटरम सामान तोलते, दिन रात बुड़बुड़ाते। फुलवरिया का बाहर निकलना बंद हो गया, फब्तियाँ गाने सुनना बंद हो गया, और जब ये सब बंद हुआ तो जीना बंद हो गया। सुन्न सन्नाटे में पंखे के नीचे लेटे लगता जीवन नष्ट हो गया। दुकान पर बैठने का जी नहीं करता। ऐसा भी नहीं था कि रज्जू से कोई इतना गहरा प्यार था, पर ऐसा था कि मरी हुई रज्जू का चेहरा देखा था, और अब ऐसा था कि आईने में देखते, बाल काटते और टिकली लगाते वक्त अपने चेहरे पर रज्जू का नुचा बुचा चेहरा दिखाई पड़ने लगता। हौल दिल हो जाता, लगता कोई बलिष्ठ छाती में मुंह धंसा के हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाए। उनके उड़े चेहरे को देखकर अजमेरी अपनी दूसरी निगाह भी दुकान पर बैठी उजाड़ सूरत फुलवरिया पे लगा देता। उसकी बाहों की मछलियाँ फड़कने लगती, उसकी आंखें अंधमुदी हो जाती और जागते जागते उसे वो सपने दिखाई देने लगते जो कुछ दिन पहले तक रात बेरात उसकी नींद उड़ाते थे। उसका जी करता कि फुलवरिया मिसराइन के उफनते यौवन में अपना मुंह धंसा दे, बसा ले अपने नथनों में जंगली पके अमरूद की महक। कच्चे ताड़ी के नशे से मन झूम झूम उठता। उसे सही मौके की तलाश थी। उसकी आंखों में आजकल एक सपना पनपने लगा था।
फूलपुर किराना स्टोर का बोर्ड उतारकर गेंदे के पीले नारंगी फूलों से सजा नया बोर्ड लगाया जा रहा है, अजमेरी फुलवरिया प्रोविज़न शॉप। और दुकान की गद्दी पर राजा रानी की तरह बैठे हैं अजमेरी और फुलवरिया। अब भला अजमेरी और फुलवरिया का क्या मेल? कहाँ फुलवरिया मिसराइन पंडिताइन मालकिन फूलपुर किराना स्टोर की, न बेवा मुसम्मात न ब्याही सधवा, फिर भी मालिक इस घर की और दुकान की। और कहाँ अजमेरी? अजमेर शरीफ के मज़ार से निकली दुआ के असर का, ना बाप का ना माँ का ना घर का ना परिवार का, नौकर का नौकर। फिर भी अजमेरी की चौड़ी कलाई पर के सुनहरे रोए पर फुलवरिया की निगाह अटकने लगी थी। उसकी चकली छाती काले ताबीज से सजे गर्दन के मस्से पर दिल बहकने लगा था। उसकी मर्द गंध और पसीने की धार पर छाती धड़कने लगी थी। फूलपुर नाम का कस्बा जो कई मामलों में मस्त पड़े खाए पिए अजगर के माफिक लोगों के दिल दिमाग में पसरा हुआ था, जो पसीने की एक बूंद की तरह भौहों से चूता न गिरता, समय के किसी खास मोड़ पर थरथराता हुआ लटका हुआ था। उस फूलपुर नाम के कस्बे में चेतना की नीम बेहोशी में फुलवरिया अपने जीवन के सबसे अहम फैसले के मोड़ पर दम साधे, धड़कती छाती पर हाथ धरे, मुंह बाए अचरज से अपनी इस हिम्मत पर आंखें चिहारे खड़ी थी। सब कुछ थम गया था, समय थम गया था, ज़मीन आसमान थम गया था, जीवन थम गया था, पूरा फूलपुर थम गया था। पाउलो कोहलो ने कहा है कि अगर आप शिद्दत से कोई सपना देखते हैं तो पूरा विश्व इस सपने को पूरा करने में जुट जाता है। अब पता नहीं फुलवरिया का सपना और अजमेरी का सपना पूरा हुआ कि नहीं। फूलपुर ने पहली दफ़ा एक त्यक्ता स्त्री का दूसरा विवाह देखा कि नहीं, कि पहली दफ़ा एक औरत ने अपने से छोटे पुरुष का हाथ थामा कि नहीं, कि पहली दफ़ा एक ब्राह्मण पंडिताइन ने एक मुसलमान मर्द का साथ सुख पाया कि नहीं, कि पहली दफ़ा एक औरत ने अपने सुख साधन के बारे में सोचा, कि अपने मन और शरीर के बारे में सोचा। ऐसा और कई जगहों पर होता आया है, पर फूलपुर में ना, अब तक ऐसा नहीं हुआ। किसी टाइम वार्प में फूलपुर अब भी उसी एक पल पर छिटका रुका है। हम पलक झपकाएंगे, झपकाते ही फुलवरिया और अजमेरी उस पल से फुर्र से उड़ जाएंगे। हम हंसेंगे, अखबार पलटेंगे, चाय घूंट घूंट पिएंगे और फिर मगन हो जाएंगे अपने अपने जीवन में। और इसी देश काल में, इसी वक्त में, किसी और फूलपुर में कोई और फुलवरिया और अजमेरी अपनी हिम्मत पर हाँ किए, आंखें चिहारे थमे होंगे सही समय के इंतज़ार में।
अभी आप सुन रहे थे प्रत्यक्षा जी की लिखी हुई कहानी फूलपुर की फुलवरिया मिसराइन। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। आप अगर मेरे नियमित श्रोता हैं या मुझे कभी कभार सुनते हैं या फिर आज पहली बार सुन रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि इसी तरह की विविधतापूर्ण कहानियाँ सुनने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कहानियों को लाइक एंड शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे ऐसी किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।